ICICI Bank VideoCon Loan Fraud Case में सोमवार को CBI ने वेड़ो गोपाल धूत की गिरफतारी की 71 साल के वेड़ो गोपाल धूत VideoCon के CEO है Consumer Electronics और Home Appliances में VideoCon एक बड़ी कमपनी रही है इस वक्त ये कमपनी दिवालिया प्रक्रिया से गुजर रही है बीते हफते CBI ने इस केस में ICICI Bank की पूर्व MD चंदा कोचर और उनके पती दीपक कोचर को गिरफतार किया था दरसल साल 2012 में VideoCon Group को ICICI Bank ने लोन दिया था जो बाद में NPA हो गया और बाद में इसे Bank Fraud कहा गया ज़ानकारी के मुताबिक 2012 में चंदा कोचर के नेत्रोत्त में ICICI Bank ने VideoCon Group को 3250 करोड का लोन दिया था और 6 महिने बाद वेड़ो गोपाल धूत के स्वामित वाली मेसर्स सुप्रीम एनरजी ने मेसर्स New Power Renewable को 64 करोड का लोन दिया जिसमें दीपक कोचर की 50% हिस्सेदारी है आरोप है कि इस तरहें चंदा कोचर ने अपने पती की कमपनी के लिए वेड़ो गोपाल धूत को लाब पहुचाया साल 2018 में ये खुलासा होने के बाद चंदा कोचर को बैंक से स्तीफा देना पड़ा सीबियाई ने पहले फरवरी 2018 में इस मामले में जाच शुरू की 2019 में चंदा कोचर के खिलाफ आरोपो की जाच कर रही जस्टिस बी एन श्री कृष्णा समिती की रिपोर्ट आई समिती ने अपनी जाच में पाया कि वीडियो कौन को कर्ज देने के मामले में कोचर ने बैंक की आचार साहिंता का उलंगन किया कोचर की स्विक्रती पर इस कर्ज का कुछ हिस्सा उनके पती दीपक की मालिकाना हक वाली कमपनी को दिया गया बेरहाल चंदा कोचर दीपक कोचर और अब वेडुगोपाल धूत को गिरफतार कर लिया गया है कविदेश के टॉप टेन अमीरों में शामिल रहे वेडुगोपाल धूत भी कानून के स्चिकंजे में हैं नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है योज़ 24